पत्र में कहा गया है कि जिले भर में पार्वती सहित अन्य नदियों पर बड़े पेमाने पर हजारों ट्रेक्टर ट्राली से अवेत तरीके से दिन रात रेत का खनन पन डुब्बी और जेसी भी मशीनों के द्वारा हो रहा है प्रशासन भी इसे रोख पाने में असमर्थ दिखता है इससे लगता है कि प्रशासन को भी इनका खुला समर्थन प्राप्त है खनी जिवाग की भूमी का भी इसमें रेत खनन करने वालों के पक्ष में दिखाई देती है पत्र में लिखा गया है कि पारवती नदी पर अभी तक किसी ठेकेदार का एग्रिमेंट नहीं हो आए फिर भी अवेद तोर पर खनन करने वालों की लंबी लाइन लगी है क्या हजारों ट्रेक्टर ट्राली से पारवती नदी को चलनी किया जा रहा है छनी जिवाक को चाहिए कि इस पर वह स्वयम ही इस्थान पर हो रहा है अवेद उतखन को रोक कर स्वयम यहां की विवस्था देखे शाशन को इस अवेद उतखनन से करोडो रुपे की राजस्व हनी हो रही है पत्र में जिलाधिस से पारवती नदी सहीत जिले की अन्य नदियों पर हो रहे हैं अवेद उत्खनन को रोकने की तुरंद मांग की गई है